हमारी 10% population has accounted for 50% of the COVID-link deaths और इससे हमारे सामने एक और दूसरी अनायल से लगर हम करते हैं तो हम देखते हैं कि साथ ही comorbidities जैसे कि diabetes, hypertension, cardiovascular disease, respiratory diseases इस टाइप के cases में 73% जो confirm cases है उनमें death उनको with comorbidities पाया गया है तो इन दोनों अगर हम अन्शों को देखें तो हम पाते हैं कि आज people who are at high risk are primarily elderly people जो कि 60 अबव एश के हैं further compounded by the fact कि people who are comorbidities जिसे कि diabetes, hypertension, cardiovascular disease और respiratory diseases आज जब हम COVID की इस लड़ाई को ले रहे हैं तो जरूरी है कि जो भी high risk में हमारे देश के लोग हैं वे हमें support दें, वे required preventive action लेते रहें और साथ में अपने symptoms के basis पर वे जो भी medical advice और medical follow up आवे करें जरूरी है कि वे social distance बना कर रखें उन लोगों से भी अपने घर में जो की घर से बाहर जाते रहते हैं वे यह ensure करें कि अगर उन्हें कोई pre-existing medical condition हो चाहे वो diabetes हो, hypertension हो, या cardiovascular disease हो वे उससे संबंदित दवाई और उससे संबंदित check-up में कोई भी कोता ही ना करें साथ ही जरूरी है कि हम immunity boosting पर भी काम करें ministry और आयूश द्वारा प्रेस्काइब किये गए चाहे वो हर्बल्टी हो, चाहे काड़ा हो उसको लेकर भी हम अपनी immunity की तरफ भी काम करें या बहुत जरूरी एक कार्य हमारे सामने है इसके साथ ही हम ये avoid करें कि हम बाहर जाएं जरूरत पड़े तो हम telemedicine के द्वारा भी अपनी medical advice लेते रहें